हेलो स्टूडेंट्स, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ट्रिग्नोमेट्री के स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यूज कैसे लिखें, उसका शॉर्टकट ट्रिक क्या है, क्योंकि इसी शॉर्टकट ट्रिक के बेस पर आप इन स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यूज इजीली लिख सकते हैं, अदरवाइज आपको लर्न करना पड़ेगा। और ये आपको जानना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि न केवल टेंथ क्लास में, इलेवेंथ क्लास, ट्वेल्थ या उसके आगे अगर आप कोई भी प्रोफेशनल कोर्स करते हैं उसमें अगर ट्रिग्नोमेट्री है तो उसमें स्टैंडर्ड एंगल्स के बेस पर ही आप ट्रिग्नोमेट्री के किसी दूसरे एंगल की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। जैसे साइन 950, अब साइन 950, 950 स्टैंडर्ड एंगल तो नहीं है, लेकिन ये तभी कैलकुलेट होगा जब आपको स्टैंडर्ड एंगल्स के बारे में पता हो। टेन 1020 डिग्री, अब टेन 1020 स्टैंडर्ड एंगल तो नहीं है, लेकिन वो तभी आप बता सकते हैं जब आपको स्टैंडर्ड एंगल्स की वैल्यूज पता हो। तो मीनिंग ये स्टैंडर्ड एंगल्स आपको अच्छी तरह से आना चाहिए, ठीक है। उसी से रिलेटेड मैं आपको एक ट्रिक बताने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले एक वर्ड के बारे में आपको जान लेना चाहिए और वह वर्ड है कोरेशियो। कोरेशियोज यहां मैं जो यूज करने वाला हूं वह देखें। हम जो ट्रिग्नोमेट्रिक वर्ड यूज करते हैं वो क्या होते हैं? Sine, cos, tan, cot, sec, cosec. हम ये भी जानते हैं कि ऑर्डर यही होना चाहिए, ऑर्डर चेंज नहीं होगा। Sine, cos, tan, cot, sec, cosec. इसके बारे में और भी बहुत सारी स्टेटमेंट्स आपको ट्रिग्नोमेट्री के, अ, इंट्रोडक्शन क्लास में बता दिया गया है, लेकिन फिर भी क्योंकि इसकी जरूरत है इसलिए आपको आना चाहिए। मैं एक बार इसे रिवाइज भी करवा दे रहा हूं। देखें, ये भी आपको उसमें बताया गया था कि sine, cos, tan, cot, sec की डायरेक्ट कोई इसकी मीनिंग नहीं है, ये मीनिंगलेस है। अभी कब तक मीनिंगलेस है? जब तक इनके साथ आप किसी एंगल को यूज नहीं करते। और ये भी आप जानते हैं कि इनके साथ कुछ भी लिखें वो सब एंगल ही है। थीटा लिख दें तो साइन थीटा, ए लिख दें sine A, cot A, tan A, जो भी होगा वो एंगल है। टू एक्स लिख दिया जाए तो टू एक्स भी एंगल ही है, ठीक है। कुछ भी लिख दें, टू ए प्लस बी लिख दो तो टू ए प्लस बी भी साइन का एंगल ही है, ठीक है। कुछ भी लिखा जाता है इनके साथ वो एंगल ही कहा जाता है। चलो ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, कोरेशियो की मीनिंग क्या होती है? भाई कोरेशियो की मीनिंग जो साथ साथ रहते हैं, जो साथ साथ रहते हैं, जैसे कहा जाता है को एजुकेशन। को एजुकेशन की मीनिंग जिस स्कूल में बॉयज गर्ल्स साथ साथ पढ़ते हैं उसे को एजुकेशन कहा जाता है। अगर किसी स्कूल में बॉयज अलग हैं गर्ल्स अलग हैं तो वह स्कूल को एजुकेशन का नहीं रहा, ठीक है। तो ये को एजुकेशन की जहाँ साथ साथ रहते हैं।
कोई स्टार्स, कोई स्टार्स की मीनिंग एक ही मूवी में जो साथ काम करते हैं दो स्टार्स, उन्हें कोई स्टार्स कहा जाता है। अलग-अलग मूवी में काम करने वाले कोई स्टार्स नहीं होते। अब जरा यहाँ देखो कि कौन-कौन से दो हैं जो साथ-साथ हैं। भाई साइन कॉस है, टेन कॉट है, सेक कॉसेक है, यही तो है साथ में। तो ये कोरेशियोज कहे जाते हैं। Sine cos, tan cot, sec cosec एक दूसरे के कोरेशियोज कहे जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं बच्चों। स्टैंडर्ड एंगल्स 5 ही होते हैं, 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree and 90 degree. इन्हीं स्टैंडर्ड एंगल्स के बेस पर आपको जितने एंगल्स चाहिए वो सब आप कैलकुलेट करते हैं। तो हम इन्हीं एंगल्स को कैलकुलेट करने का तरीका सीखने वाले हैं। Zero thirty, zero thirty, forty five, sixty and ninety. और किसके लिए? इन ट्रिग्नोमेट्री वर्ड के लिए। कौन कौन से हैं ये word? Sine, cos, tan, cot, sec, cosec. ठीक है, इनके लिए हम एंगल्स लिखते हैं, लेकिन एंगल्स हम डायरेक्ट नहीं लिखेंगे, एक ट्रिक है उसके बेस पर लिखेंगे। ठीक है, कोरेशियो तो आपको वर्ड पता ही चल गया है। चलिए जी, वो ट्रिक ढूंढते हैं। आप एक काम करो, 5 स्टैंडर्ड एंगल्स है ना, 5 वैल्यूज लिख लो, 0 1 2 3 4, 0 1 2 3 4, कॉमा चाहो तो दे दो। ये लिख लिया, लिखना मुश्किल नहीं है। इन सबको 4 से डिवाइड कर दो, इन सबको 4 से डिवाइड कर दो और इन सब का अंडर रूट कर लो, इन सब का अंडर रूट कर लो। क्या आएगा देखो, 0 बाई फोर तो 0 होता है, 0 का अंडर रूट 0 ही होगा। मैं दो स्टेप्स में लिख दे रहा हूँ जिससे समझना और आसान हो जाए। 1 बाई फोर का अंडर रूट करोगे तो 1 बाई टू आएगा, टू बाई फोर हो जाता है 1 बाई टू, और 1 बाई टू का अंडर रूट करोगे तो 1 बाई रूट टू आएगा, क्योंकि 1 का रूट तो 1 ही होता है ना। इस रूट थ्री बाई फोर का रूट करोगे तो रूट थ्री तो होगा ही होगा, और डिवाइडेड बाई जब 4 का रूट करोगे तो ये 2 हो जाएगा, क्योंकि ये हम जानते हैं अगर कहीं भी रूट एक्स बाई वाई है तो हम लिखते हैं root x divided by root y, ये तो होता है ना, इसी बेस पर हमने ये लिखा है। 4 बाई फोर तो 1 होता है और रूट वन वन होता है। ये 5 वैल्यूज हमारे पास आ गई। कैसे हमने निकाला इसे? 0 1 2 3 4, 4 से डिवाइड अंडर रूट, और ये वैल्यूज किसकी हैं? साइन की हैं। 0 1 by two, 1 by root two, root three by two, one.
साइन की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है किसी भी एंगल के लिए, साइन 91। अब आप क्या करें, देखिए साइन यहाँ आपने लिखा है जीरो, वैल्यू मैं बता रहा हूँ zero, one by two, one by root two, root three by two, one. अब साइन और कॉस एक दूसरे के को रेशियोज होते हैं, ध्यान दें। तो अब हमने क्या किया, जो ऑर्डर है साइन के लिखने का उसी को उल्टा करो, रेसिप्रोकल नहीं, ऑर्डर उल्टा करो, उल्टा कर दो। मीनिंग जो 90 था वो जीरो डिग्री हो गया, यही था ना, देखो ये जीरो डिग्री था, अब ये 90 के पास पहुँच गया, जो 90 वाला था वो जीरो के पास पहुँच गया। तो अब उल्टा करोगे तो क्या होगा, one root three by two, ये बीच वाला तो इधर से उधर से दोनों यही रहेगा, one by root two, one by two, zero, हो गया काम। अब चलते हैं टेन की तरफ। टेन क्या होता है भाई, टेन के लिए तो एक फार्मूला हम जानते हैं, क्या, साइन बाई कॉस थीटा लगा लो एंगल, कोई भी एंगल लगा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब जरा देखो, zero by one sine by cos हम कर रहे हैं, जीरो बाई वन जीरो होता है और समथिंग बाई जीरो इंफिनिटी होता है, तो जीरो बाई वन करोगे जीरो, थर्टी के लिए करोगे one by two by root three by two तो आएगा one by root three, forty five के लिए करोगे तो आएगा one, root three by two by one by two करोगे तो आएगा root three, one by zero करोगे आएगा इंफिनिटी, क्या आएगा infinity, something by zero meaning not defined, infinity लिखो या नॉट डिफाइंड लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। टेन के लिए लिखा, टेन और कॉट एक दूसरे के को रेशियोज है, तो आप क्या करो, टेन का जो ऑर्डर है वही उल्टा कर दो, रेसिप्रोकल नहीं उल्टा। अब ये हो गया infinity, root three one, one by root three zero, हो गया काम। सेक की तरफ चलते हैं, सेक कॉस का रेसिप्रोकल होता है, सेक क्या होता है, वन बाई कॉस, किसी भी एंगल के लिए कॉस का रेसिप्रोकल कर दो। अब कॉस देखो वन, ये रेसिप्रोकल की मैं बात कर रहा हूं, वन बाई वन क्या होता है वन, रेसिप्रोकल की मीनिंग वन बाई, अगर मैं एक्स का रेसिप्रोकल पूछूँ तो वन बाई एक्स होगा, रेसिप्रोकल की मीनिंग वन के डिवीजन फॉर्म की वैल्यू होती है। रूट थ्री बाई टू का रेसिप्रोकल करोगे तो क्या होगा भाई, two by root three, root one by root two का रेसिप्रोकल करोगे तो root two, one by two का रेसिप्रोकल करोगे तो टू, और जीरो का रेसिप्रोकल करोगे तो वन बाई जीरो हो जाएगा जो नॉट डिफाइंड होगा। रेसिप्रोकल की मीनिंग वन के डिवीजन फॉर्म में, तो वन बाई जीरो आ जाएगा जो नॉट डिफाइंड होगा। अब सेक और कॉसेक तो एक दूसरे के कोरेशियोज हैं, तो जो सेक का ऑर्डर लिखा उसे का उल्टा कर दो, रिवर्स, ठीक है। तो इन्फिनिटी यहाँ हो गया, टू यहाँ हो गया, रूट टू तो यहीं रहेगा सेंटर में, टू बाय रूट थ्री हो गया, यहाँ वन हो गया, ये हो गया एंगल। आपको लर्न करने की जरूरत नहीं है, मुझे एक्सप्लेनेशन में टाइम लग गया, अदरवाइज आप जब एक बारी से देखकर खुद करोगे और एक दो बार और अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लोगे, एक मिनट के अंदर आप बना लोगे टेबल। और अगर ये टेबल है तो आप किसी भी आगे के एंगल्स को बना सकते हो, जिस भी एंगल को आप चाहो, फ्री हो बनाने के लिए, क्योंकि इसी स्टैंडर्ड एंगल्स के बेस पर ही आगे के एंगल्स बनाए जाते हैं।